श्री महालक्ष्मी नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। तीन मई, शुभ योग, Akshay tratiya. Akshay tratiya का जो दिन होता है, ये साल का सबसे बड़ा दिन होता है। इस दिन घर में कुछ चीजें ला करके जरूर रखनी चाहिए। इससे माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और जीवन की आ रही सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं, खुशियों से घर बढ़ जाता है। Akshay tratiya का जो दिन है, ये स्वयं सिद्ध मुहूर्त होता है। इस दिन आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं। Akshay tratiya के दिन सोना खरीदना बेहद ही शुभ माना जाता है। Akshay tratiya के दिन कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं, जैसे शादी विवाह है, गृह प्रवेश है, वाहन खरीद सकते हैं, भूमि जायदाद खरीद सकते हैं, व्यापार शुरू कर सकते हैं, कोई भी कार्य कर सकते हैं। आज का जो दिन होता है, Akshay tratiya का जो दिन होता है, ये बहुत बड़ा दिन होता है। इस दिन पूजा पाठ का और उपायन का भी विशेष महत्व होता है। इस दिन आप अपने इष्ट देवता की आराधना करें, साथ ही माता लक्ष्मी की विशेष रूप से आराधना करें, भगवान गणेश जी की आराधना करें। इससे आपके सारे कार्य सिद्ध होंगे और आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। Akshay tratiya के दिन या उससे पहले आपको कुछ चीजें ला करके जरूर रख लेनी चाहिए कि जैसे पूजा के बर्तन, पूजा के बर्तन लाना बहुत ही शुभ माना जाता है। कोई भी एक बर्तन लेकर के जरूर आए, जिसे आप भगवान की पूजा में उसे प्रयोग कर सकें। दूसरा है कि जब आप पूजा करते हैं तो उस समय ग्यारह कमल गट्ठे, ग्यारह कमल गट्ठे आपको पूजा स्थान में रखने चाहिए और ये Akshay tratiya से पहले ला करके आपको रख लेने हैं। ग्यारह कमल गट्ठे आप माता लक्ष्मी जी के सामने रखेंगे, आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी और भरपूर धन आएगा। दूसरा है यंत्र, आप श्री यंत्र ला करके जरूर रखें या आप सर्वव्याधा निवारण यंत्र ला करके रखें। यह बेहद ही शुभ माना जाता है और इससे प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। Akshay tratiya के दिन चांदी का सिक्का, जिस पर माता लक्ष्मी जी गज समेत बनी हों और भगवान गणेश जी भी हों, ऐसा चांदी का सिक्का घर में ला करके जरूर रखना चाहिए। इससे प्रत्येक मनोकामना पूरी होती है, भरपूर धन आता है, जीवन की हर परेशानी दूर हो जाती है। कोई भी किचन का बर्तन, Akshay tratiya के दिन आप कोई भी किचन का बर्तन ला करके जरूर रखें और उसमें थोड़े से चावल चीनी डाल करके जरूर रखें। इससे घर में खुशियां आती हैं और घर के भंडार बढ़ जाते हैं। गाय का घी, गाय का घी ला करके उसका दीपक जलाना चाहिए सभी देवताओं के सामने और उसमें हल्दी घोल करके घी में घर में स्वास्थ्य चिन्ह बनाने चाहिए। श्री नवदुर्गा यंत्र या श्री यंत्र या संतान गोपाल यंत्र, इनमें से ला करके जरूर रखना चाहिए। दुर्गा बीसा यंत्र रख सकते हैं, इनका विशेष महत्व है। हत्ता जोड़ी अगर आपको ये कहीं मिल जाती है तो आप जरूर पूजा वाली दुकान से मिल जाती है, आप जरूर इसे ला करके रखें। ये बहुत ही शुभ मानी जाती है और घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहती, घर में हर प्रकार की खुशियां आती हैं। पीली कौड़ी यह भी अधिक शुभ मानी जाती है और कमल गट्टे के साथ में ये रखी जाती है।
इन पर हल्दी का टीका लगा करके और इनको अपने घर में संभाल करके रखना चाहिए। अगर ये चीज ला के रखते हैं तो विशेष शुभ माना जाता है। Akshay tratiya के दिन लघु नारियल ला करके रखना चाहिए, ये बहुत ही शुभ माना जाता है और माता लक्ष्मी का साक्षात रूप है ये। ये चीजें आप जरूर ला करके लें। लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति ये भी ला करके रखें, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। Akshay tratiya का जो दिन है ये बहुत ही बड़ा दिन है और इस दिन कई राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं, जिसकी जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। दोस्तों, आज के दिन आप अपनी मनोकामना बोल करके भगवान के सामने दीपक जला करके आप विशेष रूप से आराधना करें, विशेष रूप से आराधना करें और जो चीजें आपने रखी पीले कपड़े में उसकी पोटली बना करके आपको तिजोरी में रखनी है। इससे भरपूर धन आएगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी बटन को दबा के ऑल को दबा दें हर वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। और Akshay tratiya से पहले ये चीज ला करके जरूर रखें।